तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप अपने al rajhi bank की एप्लीकेशन से अपना लाइसेंस का फ़ी कैसे पे कर सकते हैं या अपने किसी फ्रेंड के लाइसेंस का फ़ीस कैसे पे पे कर सकते हैं, चाहे वो इशू लाइसेंस हो या issue licence from old licence हो या रिप्लेस लाइसेंस हो या रिन्यू लाइसेंस हो। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले फ्रेंड एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं फ्रेंड तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें। इससे क्या होगा, हमारी अगली आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो फ्रेंड, इसके लिए सबसे पहले आपको अपने al rajhi bank के एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। तो फ्रेंड, मैंने जो है अपना al rajhi एप्लीकेशन ओपन किया है। अब यहाँ पे मैं अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के जो है लॉगिन हो जाऊँगा। अगर आप अपने एम पिन से लॉगिन करते हैं तो एम पिन डाल के लॉगिन कर लेंगे। ठीक है फ्रेंड, लॉगिन करने के बाद फ्रेंड कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को जो है मिल जाता है। यहाँ पर आपको नीचे मिलता है पेमेंट वाला ऑप्शन, आपको सिंपली पेमेंट वाले ऑप्शन के ऊपर जो है फ्रेंड क्लिक करना है। पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको गवर्नमेंट पेमेंट मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। गवर्नमेंट पेमेंट पे क्लिक करेंगे, फिर इस पेज में आपको ड्राइविंग लाइसेंस मिलता है नीचे, तो ड्राइविंग लाइसेंस के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे चार ऑप्शन मिलते हैं, issue licence, issue licence from old licence, replace licence और रिन्यू लाइसेंस। सबसे ऊपर वाला फ्रेंड जो है इशू लाइसेंस है। इशू लाइसेंस में मतलब अगर आप अपने नए नया बना रहे हैं लाइसेंस तो उसके लिए फ़ीस पे कर सकते हैं। और उसके बाद जो है फ्रेंड नीचे मिलता है आपको रिप्लेस लाइसेंस। अगर आपका लाइसेंस खो गया है उसके लिए अगर आप फ़ी पे कर रहे हैं तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे। और रिन्यू लाइसेंस नीचे है फ्रेंड, अगर आपको अपना लाइसेंस का लाइसेंस को रिन्यू करना है, यानी कि आपका लाइसेंस एक्सपायर हो गया है, तो इसके लिए आपको रिन्यू लाइसेंस पे क्लिक करना है। और अगर आप सऊदी अरब से एग्जिट जा चुके हैं और वापस फिर दोबारा नए वीजे पे आए हैं और अपने लाइसेंस को रिन्यू करना है तो friend issue licence from old licence पे क्लिक करेंगे। ठीक है फ्रेंड, तो आप अपने मर्जी मुताबिक कर लें। तो चलिए मैं issue licence from old licence पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद फ्रेंड जब इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा आपको देखने के लिए। यहाँ पे बेनिफिशरी की आईडी डालना है और अगर आप अपना खुद का कर रहे हैं तो इसको इनेबल कर देंगे तो आपका इकामा नंबर ऑटोमेटिकली उठा लेगा। और अगर आप किसी और का कर रहे हैं तो इसको डिसेबल कर देंगे वहाँ से। ठीक है फ्रेंड, तो जब इसको डिसेबल करेंगे तो आपको मैनुअली जो है इकामा नंबर डालना होता है। ठीक है, तो चलिए मैं यहाँ पे फटाफट से इकामा नंबर डाल लेता हूँ। उसके बाद जो है फ्रेंड नीचे जो है लाइसेंस टाइप वाला ऑप्शन मिलता है आपको। ठीक है, इकामा नंबर डालने के बाद लाइसेंस टाइप पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ से जो है फ्रेंड देखिए ढेर सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। आप जिस कैटेगरी का मतलब अपना लाइसेंस बना रहे हैं, चाहे मोटरसाइकिल का हो या हैवी लाइसेंस हो या मीडियम ट्रक लाइसेंस हो, ठीक है ना फ्रेंड, या स्मॉल बस लाइसेंस हो, यानी ये आप पब्लिक प्राइवेट लाइसेंस की फ़ी पे कर रहे हैं, यानी जो भी आप कर रहे हैं उस हिसाब से आप जो है यहाँ पे अपना ऑप्शन जो है सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, या हाउस ड्राइवर का कर रहे हैं तो जो है आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड यहाँ पर जो है मैं अपनी कैटेगरी जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पर जो है प्राइवेट पे क्लिक किया। प्राइवेट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको ड्यूरेशन पे क्लिक करना है। फिर अपने मर्ज़ी मुताबिक कितने महीने की आप फ़ी पे कर रहे हैं अपने इकामे की, तो वहाँ से यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लें। तो मैं पाँच महीने की फ़ी पे कर रहा हूँ, तो मैं पाँच महीना सेलेक्ट कर लिया हूँ। ठीक है फ्रेंड, उसके बाद कंफर्म पे क्लिक करेंगे। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे इसे, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद फ्रेंड थोड़ा सा टाइम लेता है, फिर ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा आपको। यहाँ पे आपको अपना सारा डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। व्यू मोर करके आप और भी अपना डिटेल्स जो है चेक कर सकते हैं। उसके बाद कंफर्म पे क्लिक करना है, तो नीचे आप कंफर्म वाला बटन पे क्लिक कर देंगे। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे ओटीपी आएगा आपके al rajhi bank के मोबाइल नंबर पे। फिर आपको यहाँ पर जो है अपना ओटीपी जो है दर्ज कर देना है फ्रेंड। ठीक है, जैसे ही आप ओटीपी दर्ज करते हैं तो ये थोड़ा सा टाइम लेके फिर नए पेज पे जाएगा। यहाँ पे आपको कंफर्म पे क्लिक करना होता है सारा डिटेल्स चेक करने के बाद। ठीक है फ्रेंड, कंफर्म पे क्लिक करने के बाद देखिए सक्सेसफुली जो है अभी फ़ी जो है पेड हो चुकी है। तो फ्रेंड I hope कि आपको ये वीडियो पसंद और समझ आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद और समझ आई है फ्रेंड, तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।